हेलो दोस्तों, मैं आपके साथ में मनीषा झा लेकर आई हूं आपके लिए एंटरटेनमेंट का डबल डोज। कटरीना कैफ और विकी कौशल को लेकर हाल ही में खबरें आई हैं कि इस कपल की रोका सेरेमनी दिवाली के दिन डायरेक्टर कबीर खान के घर पर हुई थी। हालांकि कटरीना की टीम ने इन अफवाहों का खंडन किया, लेकिन कटरीना और विकी कौशल को सेलिब्रिटी मैनेजर रेशमा शेट्टी के ऑफिस में एक साथ स्पॉट किए जाने के बाद पिछले महीने फिर से दोनों की शादी की खबरों ने जोर पकड़ लिया है। बताया जा रहा है कि विकी और कटरीना की शादी की रस्में 7 दिसंबर से 9 दिसंबर के बीच राजस्थान के रणथंभौर नेशनल पार्क के महज 30 मिनट की दूरी पर स्थित सवाई माधोपुर के एक resort six sense fort Barwara में होंगी। साथ ही दूल्हा और दुल्हन डिजाइनर सब्यसाची के शादी का जोड़ा पहन सकते हैं। बता दें कि मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार विकी जाहिर तौर पर अपनी शूटिंग के कारण अगले साल शादी के बंधन में बंधना चाहते थे, लेकिन कटरीना दिसंबर 2021 में ही शादी करना चाहती थी। सूत्रों के हवाले से पता चला है कि वह जानती थी कि उन्हें कैसे शादी करनी है, वह क्या पहनेंगी, इसे लेकर उस लुक तक जो वह चैनल को किस तरह के आयोजन स्थल तक पहुंचाना चाहती हैं। उसने सब कुछ चाक चौबंद कर दिया था। इसलिए जब यह राजस्थान है तो यह निश्चित रूप से मई में नहीं हो सकता था, जब राजस्थान में गर्मी होती है। सूत्रों ने आगे बताया कि वह दिन सूर्यास्त और रात में विभिन्न रीति रिवाजों के साथ एक बाहरी शादी करना चाहती थी, इसलिए दिसंबर की शादी राजस्थान में बिल्कुल सही सर्दी के साथ होगी। जाहिर तौर पर उसके दिल ने जो चुना। साथ ही कहा जा रहा है कि कटरीना अपनी शादी से पहले सारी तैयारियों के लिए एक लंबा ब्रेक लेंगी। हालांकि वह फिलहाल अक्षय कुमार और रोहित शेट्टी के साथ अपनी फिल्म सूर्यवंशी के प्रमोशन में बिजी हैं। तो फिलहाल के लिए इतना ही। एंटरटेनमेंट से जुड़ी और भी चटपटी खबरों के लिए बने रहिए ABNN NEWS के साथ।